स्टूडेंट्स हमने 10 लाख तक यानी कि वन मिलियन तक की प्लेस वैल्यू का हमने नंबर सिस्टम देखा था इंडियन और इंटरनेशनल नंबर सिस्टम दोनों में। नाउ प्रॉपर प्लेसमेंट यानी कि नंबर्स को सही जगह पर रखना, डिजिट्स को सही जगह पर रखना। जब भी हम एडिशन या सब्ट्रैक्शन के लिए प्लस या माइनस करने के लिए नंबर्स को लिखते हैं तो हमेशा हमें एक के नीचे एक नंबर लिखना चाहिए, ये तो आपको पता है। लेकिन जो प्लेस वैल्यू होती है उस प्लेस वैल्यू के नीचे ही दूस, दूसरा नंबर हमें लिखना चाहिए। जैसे कि यूनिट्स प्लेस की जो डिजिट है वो यूनिट्स प्लेस के नीचे ही आएगी, टेंस प्लेस की जो डिजिट है वो टेंस प्लेस में ही आएगी और हंड्रेड प्लेस की जो डिजिट है वो हंड्रेड वाली प्लेस के अंदर ही आएगी। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर करेक्ट प्लेसमेंट दे के रखा है, यूनिट्स के नीचे कितने अच्छे से तीनों यूनिट्स की प्लेस वैल्यू लिखी है, टेंस के नीचे टेंस की और हंड्रेड्स के नीचे हंड्रेड्स की। तो ये प्लेसमेंट सही है। लेकिन अगर हम ऐसा उल्टा सीधा कहीं पे भी आगे पीछे कर देंगे तो ये कुछ ऐसा दिखाई देगा और इसकी वजह से हमारा जो आंसर है वो भी गलत आ सकता है। तो जब हम एडिशन या सब्ट्रैक्शन करते हैं तो हमको इस तरीके से एक के नीचे एक प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग ही नंबर लिखना चाहिए। अदरवाइज़ अगर हम गलत तरीके से लिखेंगे तो हमारा आंसर भी गलत ही आएगा। Now we will do the exercise. Written exercise का फर्स्ट क्वेश्चन है, put commas in the given numbers as per भारतीय गणना प्रणाली। भारतीय गणना प्रणाली के अकॉर्डिंग हमें कॉमा लगाना है नंबर्स के बीच में। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम जब भारतीय गणना प्रणाली में कोई नंबर लिखते हैं तो उसमें लास्ट में हर तीन डिजिट के पहले और फिर उसके बाद हर टू टू डिजिट के पहले कॉमा लगाते हैं, यानी कि इकाई, दहाई, सैकड़ा के पहले कॉमा, फिर उसके बाद हर दो प्लेस वैल्यू के पहले जब पीरियड चेंज होता है तब हम कॉमा लगाते हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर कॉमा लगा के नंबर्स को फिर से लिखना है। Next question is write Hindi number names of. यहाँ पे हमको जो नंबर्स दे के रखे हैं उनको हमको हिंदी में लिखना है, जैसे एक, दस, सौ, बीस, बयालीस, हज़ार, चौंतीस, पैंतीस, ऐसा हमको हिंदी में लिखना है। Write international number names of. अब इनमें हमको इंटरनेशनल सिस्टम के जो नंबर नेम्स हैं वो लिखना है। तो क्योंकि यहाँ पे जगह कम थी इसलिए मैंने लिखा नहीं है, मैं आपको बोल के बता देती हूँ। जो फर्स्ट वाला है उसको हम लिखेंगे two hundred sixty seven thousand one hundred ninety five, two hundred thirty thousand one hundred fifty four, six hundred ten thousand ninety five, five hundred forty three thousand two hundred ninety six, nine hundred forty five thousand one. तो इस तरीके से हमको इंटरनेशनल सिस्टम में लिखना है। नाउ हमें यहाँ पर जो नंबर नेम्स दे के रखे हैं उनको हमको फिगर्स में यानी कि नंबर में लिखना है। Seven thousand, one thousand four hundred, four hundred and fifty, two thousand eight, one thousand two hundred and thirty, nine hundred seventy, thirty eight thousand twenty four, क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड की जो डिजिट है वो नहीं है, थाउजेंड के बाद सीधे ट्वेंटी फोर आ रहा है, तो इसलिए हंड्रेड की जगह पे हम ज़ीरो लगा देंगे।
Eight thousand twenty two यहाँ पे भी ऐसे ही होगा। जो डिजिट जो प्लेस वैल्यू छुटी हुई है उसकी जगह हम ज़ीरो लगा देते हैं बीच में। Five hundred and six hundred and forty. तो ये एक्सरसाइज आपको अपनी कॉपी में कंप्लीट करनी है।